तो दोस्तों आज हम लोग इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं E C S T ten Sweden series के जो मैच नंबर 23 खेला जाएगा D I F versus N A C के दरमियान में। दोस्तों इस मैच का पूरी डिटेल से हम लोग बात करने वाले हैं। DIF और NAC के जितने भी खिलाड़ी है सारे खिलाड़ी का मैं आपको करियर रिजल्ट बताऊंगा, जिससे आपको काफी कुछ यहाँ पे नॉलेज मिलेगा कि कौन से खिलाड़ी का यहाँ पे गाइज ऐसा है करियर रिजल्ट जो कि आपको बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से पॉइंट दे सकते हैं, कौन से खिलाड़ी आपको ओपन करते हुए दिखेंगे DIF के टीम की तरफ से, कौन से यहाँ पे बॉलर पूरे दो बार आपको गेंदबाजी करते हुए नजर आने वाले हैं। दोस्तों जितने भी खिलाड़ी है सारे खिलाड़ी का बैटिंग ऑर्डर के साथ मैं आपको सारे खिलाड़ी का यहाँ पे गाइस करियर रिजल्ट बताऊंगा। साथ ही साथ आपको बताएंगे कि कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए सबसे बेस्ट चॉइस कौन से खिलाड़ी रहने वाले हैं, जिसके मदद से आज यहाँ पे ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग के शानदार टीम तैयार कर सकते हो। कौन से ग्राउंड पे ये मुकाबला होगा और यहाँ का पिच रिपोर्ट क्या रहने वाला है, कौन से टीम के जीतने के ज्यादा चांसेस रहेंगे, उस टीम से हम लोग ज्यादा से ज्यादा खिलाड़ी को अपनी टीम में ट्राई करने वाले हैं। तो सारे इंपॉर्टेंट डिटेल्स आपको आज देखने को मिलेगा इस वीडियो में इस मैच का। तो अगर आप इस मैच में एक बेहतरीन टीम क्रिएट करना चाहते हैं दोस्तों तो ये वीडियो आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट और यूजफुल रहने वाला है। तो दोस्तों इस वीडियो को बिना स्किप किए शुरू से अंत तक देखना, ताकि इस मैच का आपको पूरी डिटेल्स मिल पाएगा और आप एक बेहतरीन टीम बना पाओगे। लेकिन इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पे नए जुड़े हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना, साथ ही साथ बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना गाइस, ताकि आने वाले जितने मैचेस हैं सबका आपको इसी प्रकार नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप में भी ज्वाइन कर सकते हो, यहाँ पे आफ्टर टॉस फाइनल टीम दे दिया जाता है, देख सकते हो 18,000 प्लस यूजर ने ज्वाइन कर लिया है और ये ग्रुप बिल्कुल फ्री ग्रुप है। अगर यहाँ पे आप फाइनल टीम पाना चाहते हो आफ्टर टॉस तो आप लोग जरूर ज्वाइन कर लेना, क्योंकि दोस्तों अगर हमारे फाइनल टीम पे किसी प्रकार के चेंजेस होते हैं, कोई अगर नए खिलाड़ी को इन करते हैं या फिर किसी खिलाड़ी को ड्रॉप करते हैं तो आपको फाइनल टीम अपडेट करके इस ग्रुप में दे दिया जाता है। तो बिल्कुल फ्री है और आपको ज्वाइन कर लेना चाहिए। जिस प्रकार का ये न्यू मैच है गाइस, यहाँ पे काफी कुछ चेंजेस होते हुए नजर आ सकते हैं। तो इसका लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे पहला लिंक मिल जाएगा, साथ ही साथ इस वीडियो के नीचे comment बॉक्स पहला comment में भी पिन कर दिया गया है, यानी दो जगह लिंक शेयर कर दिया गया है, कहीं पे भी क्लिक करके इस ग्रुप में आसानी से ज्वाइन कर सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं आपने ज्वाइन कर लिया होगा, ये ग्रुप आपके हेल्प करने के लिए बनाया गया। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ेंगे और शुरुआत करेंगे दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे पिच रिपोर्ट से। फ्रेंड्स आपको पता होगा इस सीरीज के सारे मैचेस एक ही ग्राउंड पे खेले जाएंगे और यहाँ का पिच बैट्समैन के लिए काफी बढ़िया है दोस्तों। यहाँ अगर बात करेंगे दोस्तों सबसे पहले DIF की टीम के बारे में, तो दोस्तों यह प्रशांत शुक्ला जो कि खेलते हुए नजर आएंगे आज। यहाँ पे अगर इनका करियर रिजल्ट देखोगे तो दो मैचेस खेले जिसमें से अट्ठारह रन स्कोर किया गया। इस खिलाड़ी को अगर यहाँ पे ट्राई करना चाहते हो तो कर सकते हैं, टॉप ऑर्डर का बल्लेबाज है। हालांकि अगर आप देखोगे तो एक से एक बल्लेबाज यहाँ पे खेलने वाले हैं इस टीम के तरफ से। अगर बात करूँ यहाँ पे गैस कोनियन के बारे में तो 33 मैचेस इन्होंने खेले हैं, 56 रन स्कोर किए हैं, लेकिन फोर्टी, अ, 59 विकेट इन्होंने निकाले हैं। इनका अगर बल्लेबाजी देखो तो कुछ खास नहीं है 33 मैचेस में, लेकिन यहाँ पे बॉलिंग देखोगे तो बहुत ही सुपर बॉलर है गैस। पूरे दो बार आपको गेंदबाजी करते हुए नजर आएंगे। इस टीम के मेन बॉलर है, तो इनको आप बिल्कुल अपने टीम में ट्राई जरूर करना गैस, आपके लिए हाई इंपॉर्टेंट रहेगा। बाकी बात करेंगे दोस्तों यहाँ पे कर्सलोन के बारे में, तो दोस्तों ये भी बहुत ही सुपर खिलाड़ी, 35 मैचेस इन्होंने खेले हैं, इन्होंने 250 रन स्कोर भी किए और 57 विकेट भी निकाले हैं।
यानी कि अगर आप देखोगे तो बल्लेबाजी बहुत ही शानदार करते हुए दिखेंगे, उतनी अच्छी यहाँ पे गाइस यहाँ पे अगर आप देखोगे तो गेंदबाजी भी करते हुए नजर आएंगे। ये खिलाड़ी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे देखते तो पूरे दो बार गेंदबाजी भी करते हुए नजर आएंगे। दोस्तों मैं अगर बात करेंगे नेक्स्ट खिलाड़ी के बारे में, रॉबिन्स के बारे में, तो 21 मैचेस खेले इन्होंने गाइस, 318 रन स्कोर किया। टीम का टॉप ऑर्डर का बल्लेबाज ये भी है। इनका स्टेट्स देख लो गाइस, बहुत ही सुपर है और इस खिलाड़ी को बिल्कुल अपने टीम में ले सकते हो। जीएल के लिए भी अच्छा पिक रहने वाला है। बाकी बात करें यहाँ पे गाइस साजिब चौधरी के बारे में दोस्तों, तो यहाँ पे देख सकते हो इनका 50 मैचेस इन्होंने खेले हैं, 527 इन्होंने गाइस स्कोर किए हैं और 51 विकेट भी निकाले हैं। यानी बल्लेबाजी अगर आप देखोगे तो बहुत ही सुपर, उतने अच्छी गेंदबाजी भी करते हुए नजर आने वाले हैं। टीम के मेन खिलाड़ी है, आप बिल्कुल आप इस खिलाड़ी को मिस नहीं कर सकते हो। अगर बात करेंगे डैनियल क्रिसल के बारे में तो दोस्तों 12 मैच इन्होंने खेले हैं, 242 रन स्कोर किया है। इस खिलाड़ी को लेना चाहते हैं तो जीएल के लिए अच्छा पिक रहने वाला है। थोड़ा लेट बैटिंग जरूर करेंगे लेकिन इंपॉर्टेंट भी रहेंगे, टॉप ऑर्डर का यहाँ पे हार्ड हिटर बल्लेबाज भी है। बाकी बात करें दोस्तों यहाँ पे नेक्स्ट खिलाड़ी के बारे में, तो इन्होंने काफी बढ़िया स्कोर किया, 40 मैचेस इन्होंने खेले हैं, ग्यारह सौ ग्यारह रन स्कोर किए हैं। बॉलिंग से कुछ खास उम्मीद मत रखना, लेकिन बल्लेबाजी टॉप पे करते हुए दिखेंगे और ये खिलाड़ी आपको विकेट कीपिंग सेक्शन में नजर आने वाला है और काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट भी रहेगा। बाकी बात करेंगे अंकित दुबे के बारे में, 33 मैचेस इन्होंने खेले हैं जिसमें से 25 रन स्कोर किए हैं। उन्होंने इन्होंने गाइस 225 रन स्कोर किए, उन्होंने थ्री सिक्स यहाँ पे 36 विकेट भी निकाले। यानी कि बॉलिंग देखो तो बहुत ही सुपर है, पूरे दो बार आपको गेंदबाजी भी करते हुए नजर आएंगे और साथ ही साथ टॉप ऑर्डर का बल्लेबाजी भी करते हुए दिखेंगे। तो ये खिलाड़ी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपके टीम में होना जरूरी है। बाकी बात करिए बशुब के बारे में तो 12 मैचेस इन्होंने खेले हैं जिसमें से टू थर्टी थ्री रन स्कोर किए हैं। दोस्तों यहाँ पे अगर बॉलिंग देखोगे तो बहुत ही शानदार करते हुए दिखेंगे। एज ए बॉलर आप, एज ए बैट्समैन आप इनको मिस नहीं कर सकते हो। बहुत ही अच्छा खासा यहाँ पे गाइस बैटिंग करते हुए नजर आने वाले हैं। टीम का टॉप ऑर्डर का बैट्समैन है और इनका अगर आप सिलेक्शन देखोगे तो काफी कम है ड्रीम इलेवन पे, लेकिन इसका फायदा आप जीएल में जरूर उठाना गाइस, क्योंकि टीम का टॉप ऑर्डर का बैट्समैन है, हो सकता है एक बड़े पारी खेल दें। बाकी बात करेंगे अरिता के बारे में तो 41 मैच इन्होंने खेले हैं, two three twenty nine run score किए हैं। यानी अगर आप देखोगे तो बॉलिंग बैटिंग बहुत ही शानदार करते हुए दिखेंगे गाइस। टीम का टॉप ऑर्डर का बैट्समैन ये भी है, इंपॉर्टेंट है, करियर रिजल्ट बहुत ही सुपर है। राहुल सिंह की बात करेंगे तो ये गाइस आपको बॉलिंग बहुत ही शानदार करते हुए नजर आएंगे। तेरह मैच इन्होंने खेले अपने करियर में जिसमें से बाईस विकेट इन्होंने निकाले हैं। बॉलिंग आपको पूरे दो बार आपको करते हुए दिखेंगे, इंपॉर्टेंट बॉलर है, आप इनको अपने टीम में ट्राई कर सकते हैं। बाकी अशीम की बात करेंगे तो छह मैचेस खेले हैं जिसमें से दो विकेट निकाले, सत्रह रन इन्होंने स्कोर किए हैं। ये चॉइस आपके पास रहेगा, ये मेरे हिसाब से जीएल के लिए ही अच्छा रहेंगे, स्मॉल लीग के लिए काफी रिस्की खिलाड़ी रहने वाला है। तो ये जो यहाँ पे गाइस DIF के यहाँ पे टीम है गाइस, यहाँ पे जितने भी खिलाड़ी है खेलने के चांसेस है सारे खिलाड़ी का करियर रिजल्ट आप देख सकते हो। लेकिन सेकंड टीम के बारे में बात करें गाइस यहाँ पे एनएसी के टीम के बारे में, तो दोस्तों एनएससी की टीम की तरफ से आज आपको खेलते हुए देखेंगे अब्दुल हकीम, जो कि 78 मैचेस इन्होंने खेले हैं जिसमें से three sixty three three run score किए हैं और यहाँ पे सत्रह सत्तर विकेट भी इन्होंने निकाले हैं। यानी बॉलिंग तो बहुत ही शानदार करते हुए दिखेंगे, बल्लेबाजी भी टॉप ऑर्डर का बल्लेबाज है और इस खिलाड़ी को आप मिस नहीं कर सकते हो। एनएससी की टीम की तरफ से टॉप ऑर्डर का बैट्समैन है। बाकी बात करेंगे अमन के बारे में, तो अमन जो कि ट्वेंटी एट मैच के लिए इसमें से टू नाइनटी रन स्कोर किए हैं और उन्होंने चार विकेट निकाले हैं। बॉलिंग से इनका भी कुछ खास उम्मीद मत रखना, लेकिन आपको टॉप पे बल्लेबाजी करते हुए देखेंगे, एज ए बैट्समैन समझ के ट्राई करना होगा इनको। बाकी बात करेंगे अजमन मोहम्मद के बारे में, तो 82 मैचेस इन्होंने खेले गए, इसमें अट्ठारह सौ पंद्रह रन स्कोर किए हैं और 28 विकेट इन्होंने निकाले हैं। यानी अगर आप देखोगे तो बल्लेबाजी बहुत ही शानदार करते हुए दिखेंगे टीम का गाइस, और बहुत ही शानदार बल्लेबाज है, टीम का ओपनर बल्लेबाज है, बॉलिंग भी करते हुए नजर आएंगे। यही कारण है गाइस कि कैप्टनसी के लिए सबसे ज्यादा सिलेक्शन इनको मिला है। बाकी बात करें दोस्तों बलजीत सिंह के बारे में तो ग्यारह मैच में इन्होंने गाइस देख सकते हो वन फिफ्टी फोर रन स्कोर किए हैं। इस खिलाड़ी को अगर ट्राई करना चाहते हैं तो जीएल में ही ट्राई करना, स्मॉल लीग में काफी रिस्क रहेगा। वहीं अगर बात करेंगे अहमद मोहम्मद के बारे में तो इनका स्टेट्स कुछ खास नहीं, अभी ड्रॉप करते हुए चलेंगे। खालिद जाहिद के बारे में बात करेंगे तो 42 मैचेस इन्होंने खेले हैं, बारह सौ बारह इन्होंने स्कोर किए हैं और 52 विकेट इन्होंने निकाले भी हैं। गाइस ये खिलाड़ी अगर आप देखोगे तो बहुत ही शानदार बल्लेबाजी करते हुए दिखेंगे और उतनी ही अच्छे यहाँ पे गाइस बॉलिंग भी आपको करते हुए नजर आने वाले हैं। ये खिलाड़ी को कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए ट्राई कर सकते हो, जीएल के लिए भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। बात करेंगे लेमर मोहम्मद के बारे में तो इन्होंने 40 मैचेस खेले हैं, जिसमें से अगर आप देखोगे तो 40 रन स्कोर किए हैं और यहाँ पे 40 विकेट भी इन्होंने निकाले हैं। दोस्तों इनका अगर बॉलिंग देखोगे तो पूरे दो बार गेंदबाजी करते हुए दिखेंगे, टीम के मेन बॉलर है और एज ए बॉलर इस खिलाड़ी को अपने टीम में पिक कर सकते हो। बाकी जजाई के बारे में बात करेंगे तो 50 मैचेस इन्होंने खेले हैं और यहाँ पे 899 रन स्कोर किए और 8 विकेट इन्होंने निकाले भी हैं। बल्लेबाजी देखोगे तो बहुत ही शानदार करते हुए दिखेंगे, टीम का गैस टॉप ऑर्डर का बैट्समैन है, बॉलिंग से कुछ खास उम्मीद मत रखना। बाकी बात करेंगे शायद यहाँ पे गैस सादत के बारे में आए तो यहाँ पे 39 मैचेस इन्होंने खेले हैं, जिसमें से अगर आप देखोगे तो इन्होंने five hundred twenty three run score किए हैं और इन्होंने तीन विकेट निकाले हैं। मेरे हिसाब से अगर लेना चाहते हैं तो एज ए बैट्समैन ही ट्राई करना, बॉलिंग से कुछ खास उम्मीद नहीं है इससे। बाकी शकील लाला के बारे में बात करेंगे दोस्तों, यहाँ पे सोलह मैच में two hundred twenty four run score किए हैं और एक विकेट निकाले हैं। दोस्तों ये बॉलिंग जो बैटिंग जो कैसे आपको टॉप पे करते हुए दिखेंगे, बॉलिंग ये भी आपको कैसे नहीं करते हुए नजर आएंगे। अगर करते हैं और विकेट निकालते हैं तो हमारे लिए प्लस पॉइंट रहेगा, लेकिन एज ए बैट्समैन इनको पिक करना। बाकी जबी जाहिद 51 मैच इन्होंने खेले हैं, 445 रन स्कोर किए हैं कैसे और उतनी अच्छी यहाँ पे बॉलिंग भी करते हुए दिखे हैं। बॉलिंग तो बहुत ही शानदार करते हुए दिखेंगे, पूरे दो बार यहाँ पे गेंदबाजी करते हुए दिखेंगे और उतनी अच्छी यहाँ पे बल्लेबाजी भी करेंगे। तो ये खिलाड़ी को भी अपने टीम में ट्राई कर सकते हो। तो यहाँ पे आप देख सकते हो फ्रेंड, दोनों ही टीम के जितने भी खिलाड़ी है सारे खिलाड़ी का डिटेल्स यहाँ पे देख सकते हो कि कौन से खिलाड़ी बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों करते हुए नजर आएंगे। और सारे खिलाड़ी का स्टेट्स को देखते हुए मैंने आपके लिए एक बेस्ट टीम तैयार किया है। तो चलिए दोस्तों उस टीम की ओर आगे बढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है दोस्तों, अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ यार लाइक जरूर कर देना। यार मैं पूरी मेहनत से सारे प्लेयर्स का स्टेट्स लाते रहता हूं और इसी प्रकार का स्टेट्स, इसी प्रकार का वीडियो अगर आगे भी चाहिए, आगे भी मैचेस का, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना गाइस, ताकि आने वाले मैचेस का वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहेगा। बाकी चलिए हम लोग इसके बेसिस पे एक बेहतरीन शुरुआत करेंगे दोस्तों। सबसे पहले हम लोग विकेट कीपिंग सेक्शन से, जो आज आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। यहाँ पे गाइस अगर आपने वीडियो को शुरू से देखा है तो यहाँ पे दो से तीन खिलाड़ी आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट मैंने बताया था। यहाँ पे एनएससी के टीम की तरफ से अगर आप देखोगे तो जेड जाहिद सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। इन्होंने 51 मैचेस खेले हैं, जिसमें से 445 रन इन्होंने स्कोर किए और 58 विकेट निकाले भी हैं। और इसी वजह से गाइस इनको मैंने हाई इंपॉर्टेंट बताया था। स्टेट्स अगर आपने देखा है शुरू से तो अभी आपको सारी चीजें क्लियर होगा। तो वीडियो देखने के लिए आइए दोस्तों, तो सारे खिलाड़ी का नॉलेज आप जरूर लेकर के जाना। बाकी यहाँ पे जेड जाहिद को मैंने इंपॉर्टेंट बताया था, लेते हुए चलेंगे। इनका भी स्टेट्स बहुत ही सुपर था, हजार प्लस इन्होंने भी स्कोर किए अपने करियर में, इंपॉर्टेंट ये भी है। हो सकता है फाइनल टीम में हम लोग दो खिलाड़ी को यहाँ पे विकेट कीपिंग सेक्शन से ट्राई करेंगे, लेकिन फ़िलहाल एक ही खिलाड़ी को ट्राई कर रहे हैं। आर रॉबिन्स भी जीएल के लिए मैंने हाई इंपॉर्टेंट बताया था। जीएल में अगर आप छह टीम क्रिएट कर रहे हो तो यहाँ पे इसके साथ भी जा सकते हो, ये दोनों खिलाड़ी आपके लिए हाई इंपॉर्टेंट रहेंगे। फ़िलहाल मैं एक ही विकेट कीपिंग प्लेयर को ट्राई कर रहा हूँ अपने टीम में। बाकी बात करेंगे बैटिंग के बारे में तो दोस्तों मैंने यहाँ पे तीन बैट्समैन को लिया हुआ है, जिसमें से अगर आप देखोगे तो ओजाई को मैंने लिया हुआ है एनएससी के टीम की तरफ़ से टॉप ऑर्डर का बैट्समैन है। और इनका अगर आप स्टेट देखोगे तो 50 मैच में इन्होंने 899 रन स्कोर किए हैं और 8 विकेट इन्होंने निकाले हैं। बल्लेबाजी बहुत ही सुपर है, टीम का टॉप ऑर्डर का बल्लेबाज है, ओपन करते हुए दिखेंगे। बाकी बात करेंगे DIF के टीम की तरफ़ से, इनका भी स्टेट्स बहुत ही शानदार था, 41 मैच में two two twenty three twenty nine run इन्होंने स्कोर किए हैं। एस अली की बात करेंगे दोस्तों, इन्होंने पचास मैचेस खेले हैं, सॉरी इन्होंने सोलह मैचेस खेले थे गैस और यहाँ पे टू ट्वेंटी फोर रन स्कोर किए और एक विकेट निकाले। यानी बल्लेबाजी क्रम इनका ऊँचा है गैस, यहाँ पे टॉप पे करते हुए दिखेंगे और यही कारण है कि इनको लोगों ने लिया हुआ है, इस वजह से इंपॉर्टेंट भी रहते हैं। बाकी एस जाहिद का भी स्टेट्स बहुत ही शानदार था, अगर इनको लेना चाहते ले सकते हैं, इनको ड्रॉप करके अगर आप चाहो तो इनके साथ जा सकते हो। थोड़ा क्रेडिट इशू आ रहा है, हो सकता है फाइनल टीम पे थोड़ा एडजस्ट करेंगे हम लोग और यहाँ पे एस जाहिद को लेते हुए चलेंगे। बाकी का स्टेट्स कुछ खास नहीं, सारे खिलाड़ी का स्टेट्स मैंने हालांकि ऑलरेडी वीडियो में बता रखा है, अगर आप अपनी तरफ से थोड़ा चेंज करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। बाकी बात करेंगे दोस्तों यहाँ पे ऑलराउंडर के बारे में, तो मैंने चार ऑलराउंडर खिलाड़ी को हाई इंपॉर्टेंट बताया था। ए दुबे जो कि कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए हाई इंपॉर्टेंट है, तैंतीस मैच में उन्होंने टू ट्वेंटी फाइव रन स्कोर किया, लेकिन इन्होंने छत्तीस विकेट निकाले हैं। यानी बॉलिंग देखोगे तो बहुत ही शानदार करते हुए दिखेंगे। के जाहिद की बात करेंगे, फोर्टी टू मैच इन्होंने खेले हैं और बारह सौ बारह इन्होंने स्कोर किए दोस्तों, और इन्होंने फिफ्टी टू विकेट भी इन्होंने निकाले हैं। यानी यहाँ पे अगर आप देखोगे तो कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। बाकी एस चौधरी की बात करेंगे दोस्तों तो पचास मैच इन्होंने खेले हैं और five hundred twenty seven run score किए और पांच विकेट इन्होंने निकाले। यहाँ पे बल्लेबाजी अगर आप देखोगे तो टॉप पे करते हुए दिखेंगे और बॉलिंग भी करने के इस मैच में चांसेस हैं। इक्यावन विकेट इन्होंने निकाले हैं दोस्तों पचास मैच में। बाकी ए मोहम्मद की बात करेंगे तो 82 मैचेस इन्होंने खेले हैं और अठारह सौ पंद्रह इन्होंने स्कोर किए हैं और 28 विकेट निकाली। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए देखो तो ये तीन खिलाड़ी आपके लिए सबसे ज़्यादा सेफ चॉइस रहने वाले हैं आज इस मैच के लिए दोनों ही टीमों के तरफ से। बाकी का स्टेट्स कुछ खास नहीं है, लेकिन बात करेंगे बॉलिंग के बारे में तो दोस्तों तीन बॉलर को मैंने हाई इंपॉर्टेंट बताया था। अगर यहाँ पे बात करेंगे इस पे कोनिन के बारे में तो 50 मैच में गैस 51 विकेट निकाले हैं, 527 इन्होंने गैस प्लस स्कोर भी किया है। तो हाई इंपॉर्टेंट बैट्समैन भी है, बॉलर भी आपको पूरे दो ओवर करते हुए दिखेंगे बॉलिंग। बाकी बात करेंगे हकीम के बारे में तो 78 मैच इन्होंने खेले हैं, जिसमें से इन्होंने 363 रन इन्होंने बनाए हैं और सत्रह सत्तर विकेट भी इन्होंने निकाले हैं। यानी कि बॉलिंग तो ये भी करते हुए दिखेंगे, बहुत ही शानदार बॉलर है एनएससी के टीम की तरफ से। बाकी राहुल सिंह की बात करेंगे तो दोस्तों इन्होंने तेरह मैच में बाईस विकेट निकाले हैं और इन्होंने थर्टी सेवन रन स्कोर किए हैं। बल्लेबाजी से कुछ खास उम्मीद मत रखना, लेकिन बॉलिंग आपको कंप्लीट ओवर करते हुए दिखेंगे। मेरे हिसाब से अगर फिलहाल टीम प्रीव्यू से देखा जाए तो कुछ इस प्रकार का है, जिसमें से कैप्टनसी के लिए दोस्तों मैंने दुबे को ट्राई किया हुआ है, जैसे कि मैंने आपको कहा था, वाइस कैप्टनसी के लिए जाहिद के साथ मैंने जा रहा हूं। लेकिन याद रखना फाइनल टीम पे बहुत ज़्यादा चांसेस है कि ये मोहम्मद को हम लोग कैप्टनसी के लिए ट्राई करेंगे, क्योंकि ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा गाइस, और आप चाहो तो ट्राई कर सकते हो अपने टीम में, बिल्कुल फाइनल टीम पे आपको देखने को मिल सकता है। तो ये ऑलमोस्ट सेफ्टी में गाइज, और इसमें अगर किसी प्रकार के चेंजेस आएगा लाइन अप आने के बाद तो मैं फाइनल टीम आपको टेलीग्राम ग्रुप में प्रोवाइड कर दूंगा। टेलीग्राम ग्रुप को मिस मत करना, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर लिंक दे दिया गया है। बाकी मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, जय हिंद।